बिहार भागलपुर के कहलगांव प्रखंड के सदानंदपुर बाईसा के वार्ड संख्या पाँच में आंगनबाड़ी केंद्र संख्या दो सौ छिहत्तर में भ्रष्टाचार अपनी चरम सीमा पर है। केंद्र से फर्जी कागज लाकर नौकरी करने का मामला सामने आया है। वहीं दो माह बीत जाने के बाद भी उक्त मामले में कार्रवाई के नाम पर उच्च अधिकारियों के हाथ आज भी खाली हैं।
भागलपुर में आंगनवाड़ी केंद्र भ्रष्टाचार का अड्डा बना हुआ है। ताजा मामला कहलगांव प्रखंड अंतर्गत सदानंदपुर बाईसा के पाँच नंबर वार्ड में आंगनवाड़ी केंद्र संख्या दो सौ छियासी का है, जहां बहाली में फर्जी कागज लगाकर और अधिकारियों की मिली भगत से नौकरी करने का मामला प्रकाश में आया है।
पाँच पाँच नंबर वार्ड में।
पाँच नंबर वार्ड, उस जगह का नाम पता है आपको?
हाँ। हाँ, शिव कुमार सिंह टोला।
आपका क्या मतलब आरोप जो आपने एप्लीकेशन दिया है सी डी पी ओ को, क्यों आप आरोप लगा रहे हैं कि वो फर्जरी तरीके से नौकरी कर रहा है?
हाँ, फॉर्जरी। हाँ, मेरा सबसे पहला नंबर था और जो अभी नौकरी कर रही है उसका फॉर्जरी कागज़ है।
कैसे फर्जरी कागज, आपको कैसे पता चला फर्जरी?
झार झारखंड से हम मंगवाए हैं रिपोर्ट से, तो उसमें थर्ड था। और जो अभी सी डी पी ओ में जो थी आ, की थी नौकरी का बहाली किया था, उसमें फर्स्ट दिया है।
हम्म किसके द्वारा आप मंगाए थे? आर टी आई के द्वारा?
आ, हाँ, आर टी आई के द्वारा।
तो आपने जवाब कितने दिन पहले सी डी पी ओ ma'am से मांगा है?
दो महीने पहले हो गया।
तो क्या बोलती है सी डी पी ओ ma'am?
जब हम ऑफिस जाते हैं तो वहाँ से डांट फटकार के भगा देती है, भगा देती है।
भगा देती है, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई आपका नहीं
कोई जवाब नहीं, नहीं कोई कार्रवाई नहीं की है।
हो गया।
दिक्कत यही हुआ कि केंद्र में तीन सौ उन्नीस का जो है कि आवेदन दिए हुए थे सेविका के लिए, तो सेविका के लिए चयन करना था, तो सबसे ज़्यादा अंक पत्र नंबर हमारा आया बेबी कुमारी का, हमारी पत्नी है।
हम्म हम्म हाँ।
और उसके बाद जो है कि जिसके कि थर्ड डिवीज़न है नंबर, थर्ड पॉइंट, तो उसका कर दिए और जो है कि पहुंच और रिश्वत के बल पे।
हम्म हम्म
और इसके आर टी आई के तहत हम मैडम से मांग किए, सी डी पी ओ madam से, तो हमें दौड़ा दौड़ा के परेशान कर दिया और जो है कि कोई जवाब नहीं मिला।
हम्म
उसके बाद जो है कि रांची बोर्ड की वो है जिसकी की है, तो रांची बोर्ड से हमने उनके जो है कि मंगवाए अंक पत्र अंक पत्र मांगे बोर्ड से, तो बोर्ड ने हमको दिया, प्राप्त किया हम बोर्ड से।
हम्म आर टी आई के द्वारा अंक पत्र मांगे। हाँ।
बोर्ड से मैचिंग कर रहे हैं तो सब चीज़ों में उसका जो है कि बढ़ा के नंबर दिया गया है, हिंदी, मैथ और इंग्लिश सब चीज़ में बढ़ा के दिया गया है।
हम्म
जैसे तीस पॉइंट है तो वहाँ पैंतालीस मिल रहा है, तो ये अंतर पाया गया है।
हम्म
इसके ऊपर हमने दरखास्त लिख के दिए हैं सी डी पी ओ madam को, तो सी डी पी ओ madam ने ये जनवरी में बाईस तारीख को हमने दिए थे दरखास्त, और ये देखिए बाईस तारीख को नब्बे दिन पुर जाएंगे, मार्च में नब्बे दिन पुर जाएंगे।
हाँ। हाँ।
नब्बे दिन के अंदर हमें कोई प्राप्त सी डी पी ओ madam ने जवाब नहीं कराए, और बोलते हैं तो हमें डांट के फटकार के वहाँ से भगा देते हैं कि बहुत ज़्यादा बोलते हो, तुम्हारे इसी काम के लिए हम बैठे हैं और कोई काम हमें नहीं है।
हम्म हाँ।
यही जवाब देती है और बोलते हैं हमने भेज दिए हैं, जब आएगा तब देंगे जवाब।
अच्छा, आर टी आई के द्वारा जब आप सी डी पी ओ से जवाब तलब किए थे तो वो क्या अंक पत्र आपको दिया?
अंक पत्र दर्शा के नहीं दिए, लेकिन उसका जो है कि मूल प्रमाण पत्र देखा गया कि तीन सौ दो नंबर है।
हम्म। हाँ, लेकिन आपका ये आर टी आई में तो आपने दिखाया है कि आपने अंक पत्र सी डी पी ओ ने आपको अवेलेबल किया कराया है।
हाँ, तो ये हमने देखे दिखाए हैं कि मैडम ये तो देखिए सबसे ज़्यादा अंक प्रमाण पत्र मेरा है और उनका कैसे कर दिए आप।
हाँ। हाँ, तो क्या लगता है कि ये करप्शन या घूस पैसा लेकर के कर दिया?
हाँ, इस इस C D P O madam, supervisor madam, ये बड़ा बाबू सब के सब मिले पड़े हुए हैं और रिश्वत पे काम किए हैं।
हाँ। हम्म।
अब फोर ट्वेंटी एकदम हमने आईने की तरह दर्शा दिए हैं कि दोनों कागज हमने मंगाए हैं, बोर्ड से भी मंगाए हैं और जो यहाँ पे दिए हैं वो भी आई के तहत हमने ले लिए हैं मैडम से, और दोनों को मिलान करने के बाद जो है कि बहुत फर्क पा रहा है।
बहुत फर्क पड़ रहा है।
हाँ, बहुत फर्क पा रहा है।
अगर मान लीजिए कि आपका नहीं कार्रवाई करता तो आगे आप क्या कीजिएगा?
तो आगे के लिए देखते हैं, या तो हमें केस दर्ज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से जब सुनवाई नहीं हो रहा है तो आगे तो बढ़ना ही पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस मामले में बेबी देवी का कहना है कि सभी कागज आर टी आई से निकाले गए हैं, लेकिन किसी भी कागज का मिलान सही तरीके से नहीं हो रहा है। इस पर लिखित में सी डी पी ओ कहलगांव को आवेदन दिया गया, लेकिन दो महीने बीत जाने के बाद भी अभी तक आरोपियों पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। इससे साफ होता है कि भ्रष्टाचार में उच्च अधिकारियों की मिली भगत है। प्रातः दर्पण न्यूज के लिए भागलपुर से बिट्टू कुमार की रिपोर्ट।